नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K Verma electrical पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो का जो टॉपिक रहेगा वो आपकी UPPCL PRIVATIZATION से संबंधित रहेगा। यानी अगर UPPCL प्राइवेट हो जाता है तो कौन-कौन सी भर्ती आनी बंद हो जाएंगी, यानी जो वैकेंसी आती हैं ए जे ई TG2 की जो वैकेंसी है इनमें से कौन सी भर्ती आपको देखने को नहीं मिल सकती है और कौन-कौन सी भर्ती आपको प्राइवेट होने के बाद भी आपको देखने को मिलती रहेंगी। तो आज की वीडियो का टॉपिक यही रहेगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में पूरा प्रूफ के साथ देखेंगे कि जहाँ जहाँ PRIVATIZATION है वहाँ वहाँ पर कौन-कौन सी भर्ती आपको देखने को मिल सकती हैं और कौन सी आपको नहीं मिलेंगी। तो चलिए फिर देखते हैं। यानी अभी कुछ दिन पहले ए और जे ई की वैकेंसी निकली थी, यानी आज से लगभग सात से आठ महीने पहले इसकी वैकेंसी निकली थी और उनकी ज्वाइनिंग भी धीरे-धीरे दे दी जा रही है। यानी ए की ज्वाइनिंग लेटर दे दी गई है और उनको ज्वाइनिंग के लिए स्थान है वो भी अलॉटमेंट कर दिया गया है। तो चलिए फिर उसी को देखते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे यानी allotment of A in PVNL यानी पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड और आपका पूर्वांचल विद्युत वितरण लिमिटेड और मध्यांचल और दक्षिणांचल, इन सभी भी यानी आपका पश्चिमांचल, पूर्वांचल और आपका मध्यांचल, इनमें अभी तक कोई PRIVATIZATION नहीं हुआ है UPPCL का। लेकिन आप देख रहे होंगे DVVNL यानी दक्षिणांचल विद्युत वितरण लिमिटेड, जिसमें आपके आगरा इत्यादि के जोन हैं ये आते हैं, इसमें PRIVATIZATION किया जा चुका है पहले ही, जो कि टोरंटो नाम की कंपनी है वो इसमें PRIVATIZATION के रूप में कार्य कर रही है। तो चलिए फिर देख लेते हैं इसे डाउनलोड करके, ये नोटिस है। तो दोस्तों ये अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया था, यानी 30 जुलाई 2020 को ये ए की ज्वाइनिंग से संबंधित अलॉटमेंट लेटर जारी किया गया था। यानी Uttar Pradesh power corporation limited के नियुक्ति पत्र संख्या ये दिनांक 11 मार्च 2020 द्वारा वैद्युत एवं यांत्रिक संवर्ग में इलेक्ट्रिकल विधा में नियुक्त निम्नांकित सहायक अभियंता यानी ए ऑन जॉब प्रशिक्षण हेतु प्रबंधक निदेशक दक्षिणांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड आगरा को आवंटित की जाती है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे ये आपका आगरा के अंतर्गत इसमें अलॉटमेंट किया गया है, और जबकि आपका आगरा PRIVATIZATION के अंतर्गत आता है, यानी UPPCL यहाँ PRIVATIZATION के रूप में काम करता है और उसके अंतर्गत एक टोरंटो नाम की कंपनी है वो इसको इसका कार्यभार संभालती है एज ए कॉन्ट्रैक्ट के रूप में। तो दोस्तों इसमें भी एक ए की ज्वाइनिंग की गई है, आप देख रहे होंगे, ये आप देख रहे होंगे अनुक्रमांक यहाँ पर दिया गया है, Sushri Diksha Sharma, Shri Naveen Kumar Sharma, date of birth और आगरा, यानी आगरा एक टोरंटो कंपनी के अंतर्गत आता है और वहीं पर इनको ज्वाइनिंग दी गई है। PRIVATIZATION होने के बाद भी एई और जेई की जो वैकेंसी है वो कंटिन्यू निकलती रहेंगी, यानी इनकी PRIVATIZATION होने पर इन वैकेंसियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और जो आपकी Tg2 की वैकेंसी है उन पर बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। लगभग ये वैकेंसी Tg2 की बहुत ही कम ही मात्रा में निकाली जाएंगी जब PRIVATIZATION हो जाएगा। तो आप देख रहे, आपने देख लिया होगा दोस्तों कि जो Tg2 की वैकेंसी है अगर PRIVATIZATION हो जाता है तो उनमें बहुत भारी कटौती देखने को मिल सकती है। वैकेंसी निकलेंगी तो बहुत ही कम मात्रा में आपको फ्यूचर में वैकेंसी देखने को मिलेंगी यदि PRIVATIZATION हो जाता है। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you for watching this video.